मुख्यमंत्री हेमंत बाबू कांग्रेस के चक्कर में अपना घर मत खो दो। सरकार की गलत फैसले के विरोध में 4 फरवरी 2022 को झारखंड बंद। एमएलए एमपी के मुंह में ताला क्यों? भाइयों घर से निकल पड़ो, झारखंड को राहु केतु से बचाओ। कांग्रेस ने झारखंड राज्य के जनक मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा को बर्बाद किया, बागुन सुम्ब्रई को बर्बाद किया, झारखंड आंदोलन को चौपट किया। मैं शैलेंद्र महतो, शिबू सोरेन, सूरज मंडल और साइमन मरांडी भी चपेट में आ गए थे, लेकिन मैं उनके गिरफ्त से किसी तरह निकल गया था। अब हेमंत सोरेन इनके फांस में फंसे हैं। कांग्रेस के इस फांस में सिर्फ हेमंत सोरेन नहीं है, बल्कि वे राज्य के मुख्यमंत्री होने के कारण झारखंड की साढ़े तीन करोड़ जनता भी फंसी हुई है। अब हेमंत सोरेन और कांग्रेस के गलत कारनामों के जाल से झारखंडी जनता को मुक्ति कैसे मिलेगी? झारखंड मुक्ति मोर्चा का स्थापना 4 फरवरी 1973 को हुआ था। इस पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष विनोद बिहारी महतो और महासचिव शिबू सोरेन थे। पार्टी के स्थापना दिवस के अवसर पर धनबाद के गोल्फ ग्राउंड में विनोद बिहारी महतो की अध्यक्षता में करीब एक लाख लोगों की उपस्थिति में सभा हुई थी। शिबू सोरेन ने झारखंड अलग राज्य के लिए 19 सूत्री कार्यक्रम पेश किया, जिसमें झारखंड की सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक व्यवस्था के साथ साथ झारखंडी भाषाओं संताली, मुंडारी, हो, कुड़ुख, खड़िया, कुरमाली, खोरठा, पांचपरगनिया, नागपुरी भाषाओं को सरकारी मान्यता देकर स्कूल, कॉलेज के पाठ्यक्रम में शामिल करने का संकल्प लिया गया था। आदि। झारखंडी जनता को लड़ते लड़ते कई साल बीत गए और 1981 में तत्कालीन बिहार के मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्र की सरकार ने झारखंड में पांच जनजातीय संताली, मुंडारी, हो, कुडुख, खड़िया और चार क्षेत्रीय कुरमाली, खोरठा, पांचपरगनिया, नागपुरी भाषा को मान्यता दी थी। फिर अब भोजपुरी, अंगिका, मगही भाषा झारखंड में कहां से आए? मुख्यमंत्री को शायद झारखंड के भाषाई भूगोल की जानकारी नहीं है। भोजपुरी, अंगिका, मगही जब बिहार में ही मान्यता प्राप्त नहीं है, तो उन भाषाओं को झारखंड में थोपने का क्या कारण है? बाप का सपना बेटा ही बर्बाद कर रहा है। मैं मुख्यमंत्री की जानकारी के लिए उनका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि आज से 200 वर्ष पूर्व झारखंड के आदिवासी असम के चाय बागानों में काम करने गए और वहीं बस गए। इनकी संख्या करीब एक करोड़ है। एक देश एक कानून, सिर्फ राज्य स्टेट अलग अलग, लेकिन आज तक असम सरकार ने झारखंडी आदिवासियों की भाषा को मान्यता नहीं दिया और न ही उन्हें अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया। बिहारी जनता असम में, बंगाल में एवं देश के अन्य राज्यों में बसते हैं, लेकिन भोजपुरी, अंगिका, मैथिली, मगही भाषा को किसी भी राज्य सरकार ने मान्यता नहीं दिया। फिर झारखंड में क्यों? भाषा के सवाल पर 1912 में बंगाल से बिहार उड़ीसा अलग राज्य बना, फिर 1936 में भाषा के सवाल पर बिहार से उड़ीसा अलग हो गया, भाषा के सवाल पर उन्नीस सौ तिरपन में तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश अलग हो गया, भाषा के सवाल पर 1960 में महाराष्ट्र से गुजरात अलग हो गया, भाषा के सवाल पर 1966 में पंजाब से हरियाणा अलग हो गया, दुनिया का इतिहास बताता है कि भाषा के सवाल पर 1971 में बांग्ला भाषा ने पूर्वी पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया और पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए। भाषा के सवाल पर मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो गया। भाषा के सवाल पर उत्तर प्रदेश से अलग उत्तराखंड बन गया। भाषा के सवाल पर बिहार से झारखंड अलग हो गया था। झारखंड को बिहारीकरण से बचाया जाए। अब झारखंड सरकार का दूसरा फैसला और भी खतरनाक है, जो आदिवासी मूलवासी झारखंडी जनता की सेहत के खिलाफ है। वह है स्थानीय नीति। अब सरकार के इस निर्णय के अनुसार वही स्थानीय हो सकते हैं जो झारखंड से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास की हो। अतः शिक्षा स्थल दुनिया में स्थानीय नीति तय नहीं करता है। झारखंड के बच्चे जो दूसरे राज्यों में पढ़े हैं, अब वे झारखंड की स्थानीयता श्रेणी में नहीं आएंगे। सरकार का यह दोगली फैसला किसी भी कीमत पर स्थानीय नीति नहीं हो सकता है, जबकि भारतवर्ष के अन्य राज्यों में स्थानीयता डोमिसाइल उसी को प्राप्त है जो स्थायी रूप से उस राज्य में निवास करता हो। यह सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला है। मैं जिंदा रहते झारखंड की अस्मिता और उनकी बर्बादी, दुर्गति को अपने आंखों से देख नहीं सकता। मैं झारखंड की हित की बात करता हूं, इसलिए मैं किसी राजनीतिक दल में फिट नहीं बैठता। कांग्रेस पार्टी को मैं बहुत नजदीक से जानता पहचानता हूं। वह कभी भी झारखंड अलग राज्य का समर्थक नहीं रही और शुरू से ही बर्बाद करने में तुली हुई है, जो आज भी जारी है। आइए हेमंत सरकार का झारखंड विरोधी फैसले से राज्य को बचाना है। 4 फरवरी को झारखंड मुक्ति मोर्चा का स्थापना दिवस है। पार्टी के संस्थापक लोगों में आज बहुत से लोग जीवित नहीं है, स्वर्गवास हो गए। सैकड़ों लोग झारखंड आंदोलन में बलिदान हो गए। आज उनके सपने का झारखंड नहीं बना। झारखंड विरोधी झारखंड के मालिक बन बैठे हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा के वर्तमान कर्णधारों के कार्यकलापों से झारखंड के वीरों, बलिदानियों, शहीदों की आत्मा बहुत दुखी है, उनके आत्मा को कचोट रही है। इसलिए उनके आत्मा को राज्य की दुर्दशा का संदेश पहुंचाने के लिए 4 फरवरी 2022 को झारखंड बंद का आह्वान किया गया है। अतः सामाजिक संगठन, सांस्कृतिक संगठन, युवा संगठन, छात्र संगठन, किसान संगठन, मजदूर संगठन, महिला संगठन आदि से अनुरोध है कि इस लड़ाई में आगे आए और झारखंड को बिहारीकरण होने से बचाएं, नहीं तो आने वाली पीढ़ी समाप्त हो जाएगी। आपका शैलेंद्र महतो, पूर्व सांसद, झारखंड राज्य निर्माता, सड़क से संसद तक।